अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं mutton sufiyani biryani की रेसिपी। और ये रेसिपी जो है थोड़ा सा अलग तरीके से हमने इसे तैयार किया हुआ है, तो बहुत ही कम मसाले में ये ये जो बिरयानी होती है बहुत ही शानदार बन करके तैयार होती है। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं कि हमें इसे कैसे तैयार करना है। तो यहाँ पे हमने लिया है बिरयानी बनाने के लिए एक किलो mutton और इसे हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हमें यहाँ पे इसे मैरिनेट करना है। तो मैरिनेशन में हम ऐड करेंगे सबसे पहले यहाँ पे टू टीस्पून नमक और इसके बाद तीन टेबल स्पून जो है अदरक लहसुन का पेस्ट हम ऐड करेंगे। फिर यहाँ पे हमने लिया है एक cup fried onion और थ्री टीस्पून garam masala powder add करेंगे। और यहाँ पे हमने लिया हुआ है 18 से 20 ग्रीन चिली का पेस्ट, इसे ऐड करेंगे। और दो lemon juice ऐड करेंगे। इसके बाद यहाँ पे हम ऐड करेंगे दही, जिसे हमने लिया है दो कप यानी कि 500 ग्राम। आप कम भी थोड़ा सा ले सकते हैं। और इसे हमें मिक्स कर लेना है। इसे मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। तो ये बिरयानी बिल्कुल कम मसाले में बहुत ही अच्छी बन करके तैयार होगी। तो देखिए यहाँ पे हमने जो है दही को और सारे मसाले को अच्छे से mutton में जो है मिक्स कर लिया है। अब हम यहाँ पे इसे जो है कवर करके रख देंगे फ्रिज में दो से तीन घंटे के लिए, ताकि ये अच्छे से मैरिनेट हो जाए और mutton में जो है मसाला मिक्स हो जाए अच्छे से। तो इसे हम रख देते हैं। अब देखिए यहाँ पे तकरीबन तीन घंटे बाद हमने इसे फ्रिज में से निकाला है और अब हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं धनिया की पत्ती और पुदीने के पत्ते, जैसे हमने बारीक सा काट लिया था। और इसको हमें जो है मिक्स करना है। पुदीने की स्मेल इसमें बहुत ही अच्छी आती है, तो इसलिए इसमें जो है इसे डालना ज़रूरी है और बहुत ही अच्छी ये बिरयानी बन करके रेडी होने वाली है। तो इसे हमें मिक्स कर लेना है। इसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पे हमने इसे मिक्स कर लिया है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अब हमने यहाँ पे बिरयानी में डालने के लिए कुछ खड़े मसाले लिए हैं। तो दो इंच का दालचीनी का टुकड़ा लिया है, वन टी स्पून ज़ीरा, छः से सात लौंग लिया हुआ है, एक बादियान का फूल, सात से आठ छोटी इलायची, दो बड़ी इलायची लिया है और एक टीस्पून काली मिर्च और छोटा सा जावित्री का टुकड़ा लिया है। तो अब हमें बिरयानी बनाना शुरू करना है। तो यहाँ पे हमने जो है लिया है सात से आठ टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल और हमने उसे हीट कर लिया। अब सारे खड़े मसाले हम यहाँ पे ऐड कर देंगे और थोड़ा सा इससे क्रैकल होने देंगे कुछ सेकंड के लिए, ताकि जो है खड़े मसाले का फ्लेवर जो है ऑयल में रिलीज़ हो जाए। इसके बाद यहाँ पे हम ऐड करेंगे तीन हमने लार्ज साइज़ की प्याज लिया है, जिसको फाइनली चॉप कर लिया हुआ है, उसे ऐड करेंगे और मिक्स कर लेते हैं इसे।
तो यहाँ पे हमें फ्लेम को जो है हाई रखना है। प्याज को हमें ज़्यादा भुनना नहीं है, ब्राउन नहीं करना है, बस हमें इसे लाइट पिंक होने तक ही फ्राई करना है। तो हम इसे जो है लाइट पिंक होने तक फ्राई होने देते हैं। अब देखिए यहाँ पे प्याज जो है फ्राई हो चुकी है, बिल्कुल परफेक्ट कलर है। इससे ज़्यादा बस हमें नहीं भुनना है, नहीं तो जो ब्राउन हो जाएगी फिर। अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे मैरिनेट किया हुआ mutton जो हमने रखा हुआ है, उसे ऐड कर देना है। और हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो है इसमें जो भी कच्चापन मसाले का हो वो ख़त्म हो जाए। तो हमें हाई फ्लेम पर इसे भुनना है तकरीबन 10 मिनट तक, 8 से 10 मिनट हम इसी तरह से भून लेते हैं हाई फ्लेम पर। तो यहाँ पे देखिए हमने 8 से 10 मिनट हाई फ्लेम पर भून लिया है। तो इसका जो है सारे मसाले का कच्चापन ख़त्म हो गया है और वाटर अच्छा खासा रिलीज़ हो गया है दही से और जो हमने जो है mutton डाला था उससे भी। तो अब हम यहाँ पे प्रेशर लगा करके इसे 10 मिनट के लिए, 8 से 10 मिनट के लिए रख देते हैं। एक प्रेशर आने के बाद हम फ्लेम को लो कर देंगे और 6 से 8 मिनट बस हमें लो फ्लेम पर इसे रहने देना है गलने के लिए। हमें 80% ही बस इसे कुक करना है। जब तक mutton गल रहा है तब तक यहाँ पे हम चावल को रेडी कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे 5 cup यानी कि 1 kg चावल लिया है। अब हम इसे अच्छे से धुल करके पानी में भिगा करके रख देते हैं आधे घंटे के लिए। और इधर जो है देखिए mutton जो है हमने खोल लिया है, प्रेशर ऑटोमेटिकली रिलीज़ होने दिया है। तो यहाँ पे अच्छा खासा वाटर इसमें से रिलीज़ हुआ है और ऑयल भी जो है सरफेस पे आ चुका है। अब हमें जो है इसको ड्राई करना है पानी को, पूरे पानी को हम नहीं ड्राई करेंगे। तो तकरीबन हम इसे 3 से 4 मिनट तक हाई फ्लेम पर पहले पानी को ड्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने 3 से 4 मिनट हाई फ्लेम पर इसके पानी को ड्राई किया है। अब यहाँ पे पानी थोड़ा सा सूख चुका है तो हम ऐड करेंगे 3 tbsp जो है fresh cream या आप मलाई भी ऐड कर सकते हैं। और जो है 40 से 45 के करीब जो हमने काजू का paste बना लिया है, इसे हमने ऐड किया है। तो इसे हम मिक्स कर लेंगे और हमें जो है यहाँ पे फ्लेम बिल्कुल हाई रखना है, हाई फ्लेम पर ही हमें इसे मिक्स करना है। तो 4 से 5 मिनट हम इस मसाले को भून लेते हैं और इसके बाद जो है फिर हम देखते हैं इसका टेक्सचर। जब तक मसाला इधर भुन रहा है तब तक हम चावल की प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने चावल बनाने के लिए लिया है एक बादियान का फूल, 4 से 5 छोटे इलायची लिया हुआ है, 2 तेज़ पत्ता, 7 से 8 हरी मिर्च जिसको बीच में से हाफ कर लिया है, और 4 से 5 लौंग, 1 इंच का दालचीनी का टुकड़ा लिया हुआ है और हाफ टी स्पून स्याह ज़ीरा लिया है। और हमने यहाँ पे जो है एक बर्तन में जो है पानी को रख दिया है बॉयल करने के लिए। जब पानी यहाँ पे बॉयल हो जाएगा उसके बाद ही हम यहाँ पे चावल ऐड करेंगे। तो इसमें हमने जो खड़े मसाले लिए हैं इन सारे को ऐड कर देना है और कवर करके इसे बॉयल होने के लिए रख देना है। तो देखिए यहाँ पे पानी जो है तकरीबन बॉयल होना शुरू हो चुका है। तो अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे lemon juice. हमने तकरीबन जो है 3 tbsp lemon juice add किया है और 2 tbsp हम यहाँ पे ghee ऐड करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे 3 टीस्पून नमक ऐड करेंगे। चावल के अकॉर्डिंग ही हमें ऐड करना है। तो यहाँ पे जो है अब मिक्स कर लेते हैं इसे और इसे कवर करके रख देते हैं बॉयल होने के लिए अच्छे से।
तो देखिए यहाँ पे mutton भी जो है रेडी हो चुका है। हमने पूरे मसाले को ड्राई नहीं किया हुआ है। अब हम यहाँ पे फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं और mutton बिल्कुल रेडी ही बन करके चावल को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे पानी जो है चावल का बॉयल हो गया है अच्छे से। अब हमने जो चावल को धुल करके भिगा करके रखा हुआ था उसका पानी स्ट्रेन करके और चावल को यहाँ पे ऐड कर देंगे। और बिरयानी बनाने के लिए हमें जो है चावल बना का आधा घंटा कम से कम भीगा रहना ज़रूरी है, तो उससे चावल जो है खिले खिले से रहते हैं। तो यहाँ पे हमने पानी इसके सारे स्ट्रेन कर लिया है और इसमें ऐड कर दिया है चावल को। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे और नमक को हमें जो है चेक कर लेना है यहाँ पे, ताकि जो है हमारे चावल के हिसाब से नमक है कि नहीं, क्योंकि नमक कम भी हो सकता है। तो हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं नमक हमारे टेस्ट के अकॉर्डिंग है कि नहीं है। तो हमने यहाँ पे जो है और नमक ऐड किया है क्योंकि नमक कम था, तो यहाँ पे हमने तकरीबन टू टीस्पून और नमक ऐड किया हुआ है। तो अब जो है चावल को अच्छे से बॉयल होने देते हैं हम। इसे थोड़ी थोड़ी देर पे चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे बैठे ना। और हमें चावल को सेवेंटी टू एट्टी परसेंट ही बस कुक करना है। तो देखिए चावल चेक करने का एक तरीका होता है कि कितना सही है कि नहीं है। तो यहाँ पे हम चावल लेंगे और हल्का सा हाथ से प्रेस करेंगे, अगर ये टूट जाए तो समझिए चावल जो है बिल्कुल रेडी है। तो चावल यहाँ पे बिल्कुल रेडी है। अब हम पानी को पसा लेते हैं। तो यहाँ पे हमने चावल के पानी को पसा लिया है और पूरे पानी को फेंका नहीं था, हमने थोड़े पानी को बचा भी लिया हुआ है। तो अब हम यहाँ पे जो है लेयरिंग करेंगे। तो हमने नीचे टू tbsp ghee add किया है ताकि चावल नीचे पकड़े ना, इसलिए हमने ऐड किया है। अब हम चावल की लेयर लगाएंगे यहाँ पे। तो पहली लेयर में हम यहाँ पे चावल लगाएंगे। उसके बाद फिर अब हम जो है mutton को हमने जो तैयार करके रखा हुआ है उसे लगाएंगे सालन के साथ, जो है जो उसकी ग्रेवी थोड़ा सा है उसको भी इसमें डालते जाएंगे साथ में। हमें ग्रेवी बहुत ज़्यादा नहीं डालनी, नहीं तो फिर जो है बिरयानी गीली हो जाएगी। बस इतना डालना है कि हाँ चावल में वो अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे हमें बिल्कुल कायदे से जो है हर तरफ mutton को लगा देना है। तो इसी तरीके से हमें एकदम ध्यान से लेयरिंग करनी है। और इसके बाद जो है हमने जो पानी को बचा करके रखा हुआ था उसे थोड़ा सा डालेंगे, तकरीबन वन tbsp. थोड़ा ही थोड़ा बस हमें डालना है, नहीं तो बिरयानी गीली हो जाएगी। इसके बाद वापस से हम चावल की लेयर लगा देंगे। देखिए चावल अभी से कितने खिले खिले से लग रहे हैं, बहुत ही अच्छा हुआ है। अभी ये जो है और जब दम पे जाएगा तो और भी अच्छा हो जाएगा। तो इसी तरीके से हमें सारे जो है लेयर को लगा लेना है जब तक कि चावल ख़त्म ना हो जाए। तो यहाँ पे देखें लास्ट लेयर में हमें ऊपर चावल को रखना है। लास्ट लेयर में चावल को हम यहाँ पे रख लेते हैं ऊपर बराबर से। और इसके बाद हम इसके ऊपर जो है धनिया की पत्ती को और पुदीने के पत्ते को गार्निश कर देंगे ऊपर से। आपके पास अगर आप अगर बरिस्ता बना करके रखे हैं तो उसे भी डाल सकते हैं। हमने यहाँ पे बरिस्ता का भी यूज़ किया है, तो ऊपर से हमने जो है उसको भी डाल दिया है। और इसके बाद जो है हमें इसे फिर दम पर रखना है तकरीबन 20 से 25 मिनट बिल्कुल लो फ्लेम पर। तो अब हम यहाँ पे जो है इस पे लगा देंगे एल्युमिनियम फॉयल ताकि जो है भाप बिल्कुल भी ना निकले, अच्छे से जो है ये दम पर लगे। तो हम इस तरीके से एल्युमिनियम फॉयल लगा देंगे।
और इसके बाद जो है इस पर जो है लिड लगा करके इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर रखना है हमें। दो से तीन मिनट जो है बस हम जब रखेंगे तो हाई फ्लेम पर रखेंगे, उसके बाद फ्लेम को बिल्कुल लो रख देंगे। तो यहाँ पे बिल्कुल लो फ्लेम पर हम इसे 20 से 25 मिनट तक रहने देते हैं दम के लिए। उसके बाद हम चेक करते हैं बिरयानी को। तो 25 मिनट बाद यहाँ पे हम अब बिरयानी को खोल करके चेक करते हैं। तो यहाँ से हम पहले लिड हटाएंगे, उसके बाद एल्युमिनियम फॉयल को हम हटा देंगे यहाँ से। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी भाप आ रही है, मतलब बिरयानी को बहुत ही अच्छे से दम मिल गया है, बहुत अच्छा दम इसको मिल चुका है। तो अब हम इसे दिखाते हैं। ये देखें कितनी अच्छी हुई है बन करके, बिल्कुल चावल अलग-अलग सा है, खिला खिला सा। तो अब हम इसे मिक्स कर लेते हैं और इसके बाद इसे चलते हैं सर्व करने। चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त सी mutton sufiyani biryani जो है बन करके रेडी है। इसे आप लोग ज़रूर से ट्राई करिएगा, बहुत ही अच्छी कम मसाले में और बहुत ही स्पाइसी और टेस्टी बन करके तैयार होगी। देखिए यहाँ पे चावल बिल्कुल खिला खिला सा बन करके तैयार हुआ है, बिरयानी बहुत ही ज़बरदस्त बन करके रेडी हुई है। तो इसे आप लोग ज़रूर से ट्राई करिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा।